नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम है अर्पित और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं moong ki fasal me pahla spray कौन सा करें। तो किसान भाइयों, यानी कि यह जो है पहला स्प्रे हम कुछ कंडीशन के आधार पर करेंगे, जैसे कि अगर आपने बीज उपचार किया हुआ है तो आपको क्या स्प्रे करना चाहिए और अगर आपने बीज उपचार नहीं किया हुआ है तो आपको क्या स्प्रे करना चाहिए। तो किसान भाइयों, जैसे कि हमारी जो पहली वीडियो आई थी बीज उपचार के ऊपर, जिसमें हमने आपको बताया था एवरगोल और गाउचो के बारे में, अगर आपने उन दोनों का यूज़ किया है बीज उपचार में तो आपको इस समय क्या स्प्रे करना चाहिए। तो किसान भाइयों, अगर आपने बीज उपचार के समय में जैसे कि एक इंसेक्टिसाइड और एक फंगिसाइड से अपने सीड का ट्रीटमेंट किया है तो आपको सिर्फ एक इंसेक्टिसाइड जैसे कि कोरोजन का ही यूज़ करना चाहिए। और अगर आपने उस समय बीज उपचार में सिर्फ फंगिसाइड का यूज़ किया हुआ है तो आप इस समय कोरोजन के साथ में एक मच्छर मार में जैसे कि थायोमेथॉक्साम लीजिए, जिसमें कि काफ़ी बढ़िया रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि जो रस चूसक कीट रहते हैं वह शुरुआती समय में फसलों के पत्तियों का रस चूस के जो नई पत्तियाँ रहती है उनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, जिससे कि हमारा जो पौधा है उसको भोजन सही तरह से नहीं मिल पाते हैं और इसके कारण हमें इसका जो नुकसान है यानी कि लंबे समय तक देखने को पड़ सकता है। जैसे कुछ जो पत्तियां हैं हमारी आने वाली या नई पत्तियां जो रहती हैं उनके काफ़ी ज़्यादा उन पर नुकसान होता है और वो पत्तियाँ जो हैं यानी कि यानी कि जो उनके रस चूसने के कारण पत्तियों का कलर भी काफ़ी ख़राब रहता है, साथ ही पत्तियों का आकार गड़बड़ हो जाता है, जैसे कि पत्तियाँ जो है ठीक से खुल नहीं पाती है। और जो पत्तियाँ जैसे कि आप देखेंगे पत्तियों के ऊपर स्पर्श करके तो आपकी पत्तियाँ आपको खुरदुरी टाइप में दिखाई देगी। तो किसान भाइयों, ये सब समस्याओं से बचने के लिए अगर आपने बीज उपचार नहीं किया है तो आपको मैं बता देता हूँ आपको क्या स्प्रे करना चाहिए। जैसे कि अगर आपने किसी का भी बीज उपचार नहीं किया है तो आपको पहले स्प्रे में एक लेना है इंसेक्टिसाइड में कोरोजन, और रस चूसक कीटों के लिए आपको लेना है थायोमेथाक्साम पच्चीस परसेंट डब्ल्यू जी जो पाउडर फॉर्म में आता है वो वाला, या फिर आप लिक्विड वाला भी ले सकते हैं। और हम थायोमेथाक्साम इसलिए ले रहे हैं पहले स्प्रे में क्योंकि यह शुरुआती समय में काफ़ी बढ़िया इसका रिजल्ट रहता है रस चूसक कीटों के ऊपर, तो आपको इन दोनों का स्प्रे करना चाहिए। और अगर आपने अपनी फसल का बीज उपचार किया है और वो भी आपने एवरगोल और गाउचो जैसे कि इंसेक्टिसाइड और एक फंगिसाइड से किया हुआ है तो आप सिर्फ सिंगल कोरोजन का ही यूज़ करेंगे तो भी आपको काफ़ी बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो किसान भाइयों, जैसे कि कोरोजन की डोज की बात कर लें तो हमें कितना लेना है, तो वैसे इसका जो डोज है हम पहले स्प्रे में चार से पाँच एम एल प्रति पंप तक ले सकते हैं। और इसी के साथ में थायोमेथाक्साम का हमें कितना डोज लेना है तो थायोमेथाक्साम अस्सी ग्राम से लेकर के सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से हमें लेना है, उसमें भी काफ़ी बढ़िया यानी कि उसका रिजल्ट रहता है। तो किसान भाइयों, पहले स्प्रे में इन दोनों का आप यूज़ कीजिए। इसके अलावा आप किसी भी फंगिसाइड का यूज़ मत कीजिए, यानी कि कोई मतलब नहीं है पहले स्प्रे में फंगिसाइड का यूज़ करने से। आप सिर्फ एक इंसेक्टिसाइड जैसे कि इल्लियों के लिए कोरोजन का यूज़ कीजिए और इसी के साथ में आप रसचूसक कीटों के लिए जो थायोमेथाक्साम आता है सिर्फ इसका यूज़ कीजिए। पहला जो स्प्रे है इसमें आपको काफ़ी बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। आप चाहें तो कोरोजन की जगह पे जैसे क्लोरएंट्रानिलीप्रोल वाला जो टेक्निकल आता है और भी बहुत सी दवाइयाँ जैसे कि कवर आती है या फिर बेस्टिकोर आती है बी एस एफ कंपनी की, आप इन्हें भी ले सकते हैं। इनका रिजल्ट भी आपको बिल्कुल सेम ही दिखेगा, कोई अंतर नहीं आता है। तो किसान भाइयों, यही सब कुछ था आज की इस वीडियो में। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट व शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाएं। तो चलिए किसान भाइयों, मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान, भारत माता की जय।